हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका चैनल Share Bazar विद Ayush. और दोस्तों इस वीडियो में बात करने वाले हैं suzlon energy के स्टॉक के बारे में। फ्रेंड्स, अगर आप suzlon energy के शेयर होल्डर हैं देन आपके लिए एक बहुत इंपॉर्टेंट खबर है एंड बहुत बढ़िया खबर है। क्या वो खबर है वो इस वीडियो में आगे एनालिसिस करेंगे एंड बात करेंगे इसका ट्वेंटी फोर्थ ऑफ जनवरी यानी मंडे के टारगेट्स के बारे में। एंड फ्रेंड्स, बात करने वाले हैं एक कंपनी के बारे में जो देने आ रही है STOCK SPLIT, और वो अपने आप में बेहतरीन कंपनी है जिसमें आपको देखने को मिलेगा हर दो के बदले आपको दस शेयर मिलते हुए देखने को मिलेंगे। इसके बारे में भी देखिए इस वीडियो में बात करेंगे एंड आगे बात करेंगे YES BANK के नतीजों के बारे में। YES BANK के Q3 results निकल के आ चुके हैं, numbers are quite interesting, quite good. तो कैसे नंबर्स आपको आते हुए देखने को मिले इसके बारे में बात करेंगे। एंड फ्रेंड्स, इस वीडियो में आखिरी में बात करेंगे इसके सोमवार के टारगेट्स के बारे में सुजलॉन के एंड YES BANK के। तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। फ्रेंड्स, चैनल से पहली बार अगर आप जुड़े हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अगर आपको ये वीडियो बढ़िया लगे तो वीडियो को लाइक करके आप ज़रूर जाइएगा। तो फ्रेंड्स, अगर सुजलॉन की बात करें तो डेफिनेटली देखिए फ्राइडे के सेशन में एक थोड़ी सी प्रॉफिट बुकिंग सी बनती हुई देखने को मिली। स्टॉक अगर आप देखेंगे तो करीबन तीन परसेंट के आसपास गिरता हुआ देखने को मिला, चार परसेंट के आसपास का। इस हफ्ते अगर आप देखते हैं सुजलॉन के अंदर करीबन नौ परसेंट के आसपास की अच्छी खासी प्रॉफिट बुकिंग होती हुई देखने को मिल चुकी है। स्टॉक में जब से देखिए अपना हाई बनाया करीबन तेरह दस का, तब से अगर आप देखेंगे तो स्टॉक में अच्छी खासी प्रॉफिट बुकिंग होती हुई देखने को मिली है। इन इस हफ्ते सुजलॉन डेफिनेटली देखिए आपको अच्छा खासा गिरता हुआ देखने को मिला है। बट अगर अभी भी आप देखेंगे तो वन मंथ में ऑलमोस्ट फिफ्टी वन परसेंट के शानदार रिटर्न्स डिलीवर करता हुआ देखने को मिला है, इसमें कोई डाउट नहीं है। बट फ्रेंड्स, अगर आप देखेंगे सुजलॉन के लिए सबसे इंपॉर्टेंट क्या रहने वाला है, सबसे इंपॉर्टेंट रहने वाला है कंपनी के फाइनेंशियल्स, कंपनी के नंबर्स। कंपनी के नंबर्स किस प्रकार आते हुए देखने को मिलेंगे ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। एंड नंबर्स से रिलेटेड एक बहुत बड़ी खबर है, जी हाँ आपने सही समझा है, कंपनी ने अनाउंस कर दी है Q3 results की डेट। और क्या डेट है चलिए सबसे पहले हम ये जान लेते हैं। फ्रेंड्स, डेट से पहले अगर यहाँ पे कंपनी की हम वो देख लेते हैं जो वॉल्यूम आपको रहती हुई देखने को मिली है फ्राइडे के सेशन के अंदर। तो फ्राइडे को अगर आप देखते हैं तो ऑलमोस्ट ट्वेल्व करोड़ फिफ्टी वन लाख की वॉल्यूम आपको आती हुई देखने को मिली है, बारह करोड़ इक्यावन लाख की वॉल्यूम आती हुई देखने को मिली है। अपने आप में मैसिव है। लेकिन सबसे बड़ी बात क्या है, सबसे बड़ी बात यह है कि इसके अंदर अगर आप देखेंगे जो ऑर्डर्स पेंडिंग नजर आ रहे हैं वो बाइंग साइड पर है। तीन लाख छप्पन हज़ार अगर आप ऑर्डर्स देखेंगे तो वो बाइंग साइड पे आपको रहते हुए देखने को मिल रहा है। एंड जब भी फ्रेंड्स ऐसा रहता हुआ देखने को मिलता है तो ये अपने आप में देखिए बहुत बढ़िया खबर होती है, बिकॉज बाइंग साइड पे स्टॉक रहना चाहिए हमेशा, और वही यहाँ पे आपको होता हुआ देखने को मिल रहा है। बाइंग साइड पे आपको ये स्टॉक रहता हुआ देखने को मिल रहा है। करीबन अगर आप देखेंगे तीन लाख छप्पन हज़ार, अ, से ज़्यादा के आपको देखने को मिलेंगे बाइंग ऑर्डर्स जो है वो पेंडिंग नजर आ रहे हैं। अ, कल की डिलीवरी के बारे में बात करते थे कि डिलीवरी आपको रहती हुई देखने को मिली है ऑलमोस्ट फोर्टी परसेंट। फोर्टी परसेंट डिलीवरी रहना अपने आप में दोस्तों काफ़ी बड़ी बात होती है, एंड वो यहाँ पर आपको होता हुआ देखने को मिल रहा है। अब बात करें फ्रेंड्स इसकी डेट के बारे में तो देखिए कंपनी की तरफ से अनाउंसमेंट कर दिया गया है। एंड यहाँ पे आप देख सकते हैं जो डेट्स निकल के आई है वो निकल के आई है twenty eighth of Jan. Twenty eighth of Jan को कंपनी के नंबर्स आते हुए देखने को मिलेंगे, यानी इसी हफ्ते कंपनी नंबर्स पेश करेगी फ्राइडे के दिन। बहुत इंपॉर्टेंट है।
फ्राइडे के दिन दोस्तों कंपनी अपने नंबर्स पेश करती हुई नजर आएगी। एंड मोस्टली देखिए सुजलॉन की बात करें तो जो नंबर्स आते हैं वो पोस्ट मार्केट आते हैं, यानी साढ़े तीन बजे के बाद आपको नंबर्स आते हुए देखने को मिलेंगे सुजलॉन के। एंड डेफिनेटली देखना होगा किस प्रकार के नंबर्स निकल के आते हैं। जैसे मैंने कहा एक्सपेक्टेशंस क्वाइट हाई इस बार, आपको हो सकता है कि बहुत बढ़िया नंबर आते हुए देखने को मिले एंड बहुत बढ़िया प्रदर्शन कंपनी करती हुई देखने को मिले। अब बात करते हैं फ्रेंड्स इसके टारगेट के बारे में। देखिए स्टॉक में अगर आप देखेंगे तो डेफिनेटली एक यहाँ पे करेक्शन होता हुआ देखने को मिल गया है एंड कह सकते हैं कि वो रनिंग करेक्शन काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है। दूसरी बात क्या कि देखिए मार्केट के अंदर भी जो अगर आप सिनेरियो क्रिएट देखेंगे तो वो थोड़ा सा प्रॉफिट बुकिंग की और था, तो वही यहाँ पे आता हुआ देखने को मिला, उसका रब ऑफ आता हुआ देखने को मिला है। एज सच कोई दिक्कत की बात नहीं है। आपको सलाह मेरी यही रहेगी कि बिल्कुल होल्ड करिए सुजलॉन को। मैं जो टारगेट रहने वाला है मंडे का वो रहेगा अराउंड ट्वेल्व रुपीज़ एंड टेन पैसे का। ट्वेल्व टेन पे आपको स्टॉक जाता हुआ देखने को मिल सकता है। बेसिक हर्डल क्या है, ट्वेल्व रुपीज़ थर्टी पैसे का। अगर इसको क्रॉस कर जाएगा देन स्टॉक में बढ़िया तेज़ी आपको आती हुई देखने को मिलेगी एंड वापस से तेरह रुपये के लेवल्स आते हुए देखने को मिल सकते हैं। मुझे लगता है कि देखिए मार्केट रिकवरी मारना चाहिए। अगर शुरुआत में मंडे को कोई गिरावट होती है ज़्यादा पैनिक ना करें। मुझे लगता है कि मार्केट रिएक्ट आपको करता हुआ देखने को मिलेगा, वो नेस्डेक जो यूएस मार्केट में गिरता हुआ देखने को मिला है, बट बाद में तेज़ी बनती हुई देखने को मिल सकती है। अब बात करते हैं फ्रेंड्स YES BANK के बारे में। YES BANK के आज आ चुके हैं Q three numbers. Q three numbers काफ़ी इंपॉर्टेंट रहते हैं और YES BANK के दोस्तों निकल के आ चुके हैं। अब देख लेते हैं क्या नंबर्स निकल के आए। तो फ्रेंड्स YES BANK के जो नंबर्स निकल के आए वो बहुत ज़्यादा शानदार आते हुए देखने को मिले। कंपनी का नेट प्रॉफिट 77% वाई ओ वाई में जंप आपको दिखाता हुआ नजर आ रहा है। करीबन दो सौ छियासठ करोड़ पे दोस्तों कंपनी का इस बार प्रॉफिट आता हुआ देखने को मिला है, जो पिछले साल काफ़ी कम था। तो ये बहुत बढ़िया खबर निकल के आई है। अगर आप देखेंगे बैंक ने 31% की वाई ओ वाई ड्रॉप दिखाई है नेट इंटरेस्ट में। ये एक थोड़ी सी दिक्कत की बात है जो करीबन सत्रह हज़ार, सत्रह सौ चौंसठ करोड़ पे आता हुआ देखने को मिला है। बट बात करें फ्रेंड्स कंपनी के नंबर्स की तो देखिए नंबर्स बड़े आते हुए देखने को मिले, ऐसा कोई दिक्कत आती हुई देखने को नहीं मिली है। जो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा दो सौ छियासठ करोड़ का प्रॉफिट आता हुआ देखने को मिला है जो दिसंबर क्वार्टर में था, compared to with the profit of one fifty one crore in the corresponding year last year. तो यहाँ पे अगर आप देखेंगे कंपनी का जो प्रॉफिट है वो दो सौ छियासठ करोड़ पे आता हुआ देखने को मिला है और पिछले साल जो था वो एक सौ इक्यावन करोड़ था। यानी कंपनी ने वाई ओ वाई में एक मैसिव जंप देखी है। एंड क्यू ऑन क्यू की अगर बात करें यहाँ पे तो क्यू ऑन क्यू पे अगर आप देखेंगे तो नंबर्स बहुत बढ़िया दिखते हैं, यहाँ पे कोई ऐसा दिक्कत वाली बात नहीं है। एक बार देखिए हम इसको क्वार्टर ऑन क्वार्टर पे रिव्यू कर लेते हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट रहता है कि क्वार्टर ऑन क्वार्टर किस प्रकार के दोस्तों कंपनी ने प्रदर्शन करा है। तो अगर आप देखेंगे यहाँ पर जो कंपनी का क्वार्टर ऑन क्वार्टर में नंबर्स आते हुए देखने को मिले, जो कंपनी का नेट प्रॉफिट रहता हुआ देखने को मिला है, जैसे अभी देखा आपने, तो यहाँ पर जो नंबर्स है दो सौ पैंसठ करोड़ का दोस्तों कंपनी का जो प्रॉफिट है वो पहले था करीबन 222 करोड़ का पिछले क्वार्टर में। यानी कंपनी के नंबर्स अगर आप देखेंगे तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर भी काफ़ी सुधरते हुए देखने को मिले। इन कंपनी ने अच्छा खासा प्रॉफिट रिपोर्ट किया है। ईपीएस के बारे में बात करता हूँ मैं, अर्निंग पर शेयर के बारे में, तो अगर आप देखेंगे जो अर्निंग पर शेयर पहले पिछले साल 0.06 का था, इस बार 0.11 का हो चुका है। यानी कंपनी के अर्निंग पर शेयर में आपको एक बढ़िया बढ़ोतरी देखने को मिल रही है सालाना तौर पर। और बात करता हूँ क्वार्टर ऑन क्वार्टर भी, तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर भी अगर आप देखेंगे तो 0.09 का जो था वो 0.11।
हो चुका है। यानी अगर आप देखते हैं जो कंपनी ने परफॉर्मेंस की है वो क्वार्टर ऑन क्वार्टर भी बढ़िया दिख रही है and yearly on yearly basis भी बढ़िया दिख रही है। तो एज सच नंबर्स में कोई खराबी नहीं है। कंपनी का रेवेन्यू भी अगर आप देखेंगे तो अच्छा आता हुआ देखने को मिला है। जो कंपनी की टोटल इनकम है, टोटल इनकम अगर आप देखते हैं तो यहाँ पे करीबन 643 लाख की आती हुई देखने को मिलती पिछले साल। तो ठीक है नंबर्स, एज सच कोई दिक्कत वाली बात मुझे नज़र नहीं आ रही है। बट हाँ यही है कि देखिए कंपनी किस प्रकार से आगे और नंबर्स बड़ा करने की कोशिश करती है उस पर नज़र रहता हुआ देखने को ज़रूर मिलेगा। बट जैसा कि मैंने कहा कि नंबर्स में ऐसा कोई खराबी अभी नज़र नहीं आ रही है। हाँ एक भले आप कह सकते हैं दिक्कत वाली बात है कि कंपनी का जो रेवेन्यू रहता हुआ देखने को मिला था पिछले साल, वो इस साल अगर आप देखते तो कम होता हुआ देखने को मिला है। टोटल इनकम जो पिछले साल करीबन 643 लाख की थी, वो इस बार अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर करीबन 566 लाख 433,000 के आसपास आती हुई देखने को मिली है। तो एज सच वहाँ पर दिक्कत है, ओवरऑल ठीक है नंबर्स यहाँ पर, एज सच कोई दिक्कत की बात नहीं है। तो फ्रेंड्स बात करें देखिए YES BANK के टारगेट के बारे में, तो देखिए मुझे लगता है कि स्टॉक बढ़िया करना चाहिए। यहाँ पर बहुत बढ़िया देखिए वापस मोमेंटम क्रिएट होता हुआ देखने को मिल रहा है। लास्ट वन मंथ पे अगर आप देखते हैं तो YES BANK दो परसेंट के आसपास बढ़ता हुआ देखने को मिला है। इस हफ्ते ये भी देखिए दो परसेंट से आसपास आपको गिरता हुआ देखने को मिला है। बट जैसा मैंने कहा कि बहुत स्लो काउंटर है ये, तो जो पैसा बनता है वो काफ़ी मुश्किल से बनता हुआ देखने को मिलता है। स्टॉक अगर आप देखेंगे तो लगातार जो मोमेंटम चेस करता हुआ देखने को मिल रहा है वो ज़्यादा बढ़िया नहीं है। मार्केट कहाँ से कहाँ पहुँच गई, बट YES BANK का स्टॉक वहाँ का वही है। तो एज सच मुझे लगता है कि अगर आप लॉन्ग टर्म के इन्वेस्टर है, लॉन्ग टर्म का मतलब ही होगा यहाँ से पाँच साल, पाँच साल तक अगर आप इसकी प्राइस को झेल सकते हैं देन इन्वेस्ट करिएगा, अदरवाइज़ यहाँ से भले आप दूर भी रहे तो एज सच कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। जो मेरा मंडे का देखिए टारगेट रहने वाला है YES BANK के लिए, मुझे लगता है ये करीबन चौदह रुपये के आसपास, चौदह रुपये पंद्रह पैसे के आसपास जाता हुआ देखने को मिल सकता है। एंड लोअर साइड में स्टॉक करीबन तेरह रुपये साठ पैसे के आसपास आपको आता हुआ देखने को मिल सकता है। बिकॉज रेवेन्यू पे अगर मार्केट रिएक्ट करता है या फिर नेट प्रोविजंस पे, तो वो डेफिनेटली देखिए दिक्कत वाली बात रह सकती है। अब देखते हैं फ्रेंड्स एक ऐसे स्टॉक के बारे में बात करेंगे जो देने जा रहा है STOCK SPLIT। इसमें आपके पास अगर दो शेयर है तो वो दस में कन्वर्ट होते हुए देखने को मिलेंगे, यानी अगर एक शेयर है तो पाँच शेयर में कन्वर्ट होते हुए देखने को मिलेंगे। कौन सी कंपनी है? कंपनी जो है वो अपने आप में दोस्तों बहुत बढ़िया कामकाज करती हुई देखने को मिल रही है और काफ़ी नाम है कंपनी का। तो फ्रेंड जो कंपनी है उसका नाम है रामकृष्ण फोर्जिंग्स। रामकृष्ण फोर्जिंग्स ने देखिए STOCK SPLIT का अनाउंसमेंट कर दिया है। एंड STOCK SPLIT जो अनाउंस किया उन्होंने किया है देखिए टेन इस टू टू के बेसिस पे, यानी अगर आपके पास हर दो शेयर है देन आपके पास यहाँ पर आपको दस शेयर मिलते हुए देखने को मिलेंगे। जो फेस वैल्यू दस है वो अब कन्वर्ट हो जाएगी दो के अंदर, तो ये आपको देखने को मिलेगा। कंपनी की तरफ से देखिए अभी तक STOCK SPLIT की डेट अनाउंस नहीं की गई है, डेट्स काफ़ी जल्दी अनाउंस होती हुई देखने को मिलेगी। बट सबसे बड़ी बात यह कि देखिए स्टॉक ने काफ़ी बढ़िया रिटर्न्स डिलीवर किए हैं, स्टॉक काफ़ी बढ़िया रहता हुआ देखने को मिला। एंड अगर आप देखेंगे इसका मैक्स रिटर्न्स तो अपने आप में दोस्तों काफ़ी मैसिव है, ऑलमोस्ट 2266% का रिटर्न है। हाँ, लास्ट अगर वन मंथ की बात करता हूँ तो स्टॉक में अगर आप देखेंगे ज़्यादा तेज़ी होती हुई देखने को नहीं मिली पाँच परसेंट के आसपास। इस हफ्ते अगर आप देखेंगे तो स्टॉक ऑलमोस्ट तीन से चार परसेंट के आसपास गिरता हुआ देखने को मिला है। तो बढ़िया कंपनी आप चाहे तो डेफिनेटली इन्वेस्टमेंट के बारे में सोच सकते हैं। 1260 का देखिए बावन हफ्तों का हाई है एंड वहाँ से स्टॉक डेफिनेटली अभी आपको नीचे चलता हुआ देखने को मिल रहा है, बट मुझे लगता है कि डेफिनेटली आगे बढ़िया करता हुआ देखने को मिलेगा। तो फ्रेंड्स इस वीडियो में इतना ही था। होप सो वीडियो बढ़िया लगा होगा, अगर लगा तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल से नए जुड़े सब्सक्राइब कर देना। Thank you friends for watching this video.